पतली कमर मटका के। छुप छुप के धड़कनों की सुन ले सदाएं, आजा बाहों में रहने आजा जानिया।
आज हम बात करेंगे एक ऐसी अदाकारा के बारे में जो पिछले तीन दशकों से फिल्म इंडस्ट्री में दर्शकों के बीच अपनी जगह बनाए हुए हैं।
चुरा के दिल तेरा कोरिया चले।
इस अदाकारा की फिल्मों की गिनती या फिर यूं कहें कि इनकी सफल फिल्मों की गिनती तो बहुत कम है, उसके बावजूद आज तक ये दर्शकों के बीच हमेशा छाई रहती हैं।
तू मेरे चाल का नहीं रे।
इसका कारण है कि इस अदाकारा ने कभी भी इस ग्लैमरस वर्ल्ड से दूरी नहीं बनाई और फिल्मों में अपना करियर खास न चलने के बावजूद कुछ ना कुछ करके लाइमलाइट में बनी रही।
मक्खन मलाई हो दिल्ली से आई हो, चखना भी लाई हो, चख ले रे सैया।
हमेशा पॉजिटिव रहो, ऐसा कहने वाली ये अभिनेत्री अपने पति की वजह से भी काफी चर्चा में रहती हैं। दो बार काफी बड़ी समस्याओं में घिरा हुआ इनका पति इन्हें भी अपनी चपेट में ले लेता है, लेकिन हर बार ये अभिनेत्री बिना किसी शिकन के दर्शकों को खिलखिलाते हुए यहाँ वहाँ दिखाई देती रहती हैं। क्या कारण है इसका? आज की वीडियो में हम यही समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इतनी नासमझ तो ये अभिनेत्री नहीं होंगी कि इनके पति के कारनामों के बारे में ये जरा भी नहीं जानती होंगी। अपनी फिल्मों से ज्यादा योगा, रियलिटी शो में जज, शादी में मिली अंगूठी और मास्क मैन की पत्नी क्या वाकई कीचड़ में कमल की तरह है जो कुछ नहीं जानती, या फिर उस गुलाब के फूल की तरह है जो बेहद खूबसूरत तो होता है पर उसमें कांटे छिपे होते हैं। यहाँ इनके बारे में वीडियो शुरू करने से पहले मैं बस यही कहना चाहूंगी कि हम हर संभव कोशिश करेंगे कि इनकी जिंदगी के घटनाक्रम को सही तरीके से आपको बता सकें, लेकिन आपकी राय भी बहुत महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि हमारा मानना है कि ये जो पब्लिक है ये सब जानती है। तो चलिए शुरू करते हैं इस अभिनेत्री के करियर के कुछ पड़ाव और निजी जिंदगी के बहुत से पहलुओं के बारे में जानना। आप बस बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त ज्योति और आप देख रहे हैं Bollywood Classic Era.
राज की बात कह दूं तो जान महफिल में फिर क्या हो।
आज हम बात करेंगे अपनी उम्र को पीछे छोड़ देने वाली अभिनेत्री Shilpa Shetty के बारे में। और साथ ही अगर यहाँ Shilpa Shetty का जिक्र है तो उनकी जिंदगी के सबसे बड़े एसेट उनके पति Raj Kundra का जिक्र होना भी अनिवार्य होगा। 8 जून 1975 में जन्मी शिल्पा मैंगलोर से हैं। इनके पिता सुरेंद्र शेट्टी एक बड़े बिजनेसमैन थे और माँ सुनंदा शेट्टी हैं। इनकी माँ सुनंदा, जो कि एस्ट्रोलॉजी में बड़ा रुझान रखती हैं, उन्हें बताया गया था कि ये लड़की एक दिन बहुत फेमस होगी और यही कारण भी बना शिल्पा का बहुत ही कम उम्र में फिल्मों में आने का। उनके पिता तो चाहते थे कि शिल्पा अपनी पढ़ाई पूरी करे, पर माँ के सपोर्ट के चलते Shilpa Shetty को ग्लैमरस वर्ल्ड में आने का मौका बहुत ही जल्दी मिल गया।
चुरा के दिल तेरा चली मैं चली।
शिल्पा की स्कूलिंग मुंबई के Saint Antony girl high school से हुई और इन्होंने भरतनाट्यम में प्रशिक्षण भी लिया। इनका आरंभिक नाम रहा Ashwini Shetty. स्कूल से 10वीं के बाद ही शिल्पा ने मॉडलिंग शुरू कर दी और उन्नीस सौ बानवे में जब शिल्पा 17 साल की थी तो उन्हें उनकी पहली फिल्म गाता रहे मेरा दिल मिली, जिसमें उनके ऑपोजिट थे रोहित रॉय और रोनित रॉय। लेकिन ये फिल्म कभी रिलीज ही नहीं हुई और फिर अगले साल उनकी फिल्म Baazigar रिलीज हुई, जिसमें उनके साथ शाहरुख खान थे। फिल्म में मुख्यतः काजोल और शाहरुख खान का किरदार ज्यादा बड़ा था और Shilpa Shetty को कहानी के अनुसार आधी फिल्म तक ही काम करना था, लेकिन शिल्पा ने उतने ही रोल में दर्शकों के बीच अपनी जगह बना ली। फिल्म का एक गाना किताबें बहुत सी पढ़ी होंगी तुमने, आज भी दर्शकों को जरूर याद होगा।
किताबें बहुत सी पढ़ी होंगी तुमने, मगर कोई चेहरा।
उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज फिल्म Main Khiladi Tu Anari भी शिल्पा की सफल फिल्म रही और इसी फिल्म के साथ साथ Shilpa Shetty और Akshay कुमार के अफेयर्स के काफी चर्चे भी हुए।
मेरी जाने जाना आजा तुझे प्यार दूं।
लेकिन आज के फेमस सिद्धांतवादी Akshay कुमार, जो अपनी फिल्मों और डिसिप्लिन के लिए जाने जाते हैं, वे उस समय एक प्ले बॉय के तौर पर जाने जाते थे। फिल्म Dhadkan जो कि साल 2000 में रिलीज हुई, इसके बाद ही Shilpa Shetty ने Akshay कुमार के बारे में अपने मन की भड़ास निकाली, क्योंकि Akshay ने उन्हें धोखा दिया था। हालांकि Main Khiladi Tu Anari के बाद बहुत सी फिल्मों में काम करने वाली शिल्पा ने फिल्म Dhadkan की सफलता के साथ अपने करियर के लिए थोड़ा चैन की सांस ली थी, क्योंकि बाकी रिलीज उनकी सभी फिल्में कुछ खास कमाल नहीं कर पाई थी। इसके बाद सिर्फ कुछ दो फिल्में थी जिसमें शिल्पा के काम को सराहाया गया था। ये फिल्म रही 2004 में रिलीज Phir Milenge,
जीने के इशारे मिल गए, बिछड़े थे किनारे मिल गए।
2007 में Life in a Metro, 2008 में रिलीज फिल्म दोस्ताना में Shilpa Shetty का एक गाना शट अप एंड बाउंस भी दर्शकों के बीच कमाल कर गया था।
Up and bounce, baby bounce, बहकी महकी हवाएं, बहकी बहकी जाएंगी जवानियां।
हालांकि Baazigar के बाद से Shilpa Shetty के अपीयरेंस में जो बदलाव आया वो बेहद ही आकर्षक था, लेकिन बावजूद इसके उनकी फिल्म कुछ बहुत ज्यादा फायदा उन्हें नहीं पहुंचा रही थी। इसीलिए शिल्पा ने कुछ अलग किस्म के प्रस्तावों पर भी काम किया, जैसे 2006 में झलक दिखला जा डांस रियलिटी शो में वे जज बनी और 2007 में तो उन्होंने ब्रिटेन के शो बिग ब्रदर को जीतकर अपनी किस्मत ही बदल दी। यही वो शो था जिसके बाद लंदन में वे Raj Kundra से मिली। उस समय शिल्पा के मैनेजर से एक दोस्त के कनेक्शन की वजह से Raj Kundra Shilpa Shetty से मिल पाए। उस समय Raj Kundra ने शिल्पा के लिए एक बिजनेस प्रपोजल तैयार किया ताकि उनकी मुलाकात सफल रहे। तब शिल्पा ने एक परफ्यूम का ब्रांड लॉन्च किया था जिसमें Raj Kundra उनके साथ थे। हालांकि ये मुलाकात बिजनेस का बहाना बनाकर की गई थी, लेकिन Raj Kundra शिल्पा के सेलिब्रिटी स्टेटस और उनकी खूबसूरती की वजह से उनसे बेहद प्रभावित थे। पहल Raj Kundra की तरफ से की गई थी। साथ ही Raj Kundra अपनी पहली मुलाकात में ही शिल्पा की मां से मिले और तब उन्होंने शिल्पा की मां के पैर छूकर उन्हें प्रभावित करने की कोशिश की। जब Raj Kundra ने शिल्पा को शादी के लिए प्रपोज किया, तब शिल्पा के ये कहने पर कि मैं इंडिया नहीं छोड़ूंगी और आप लंदन रहते हैं, तो जनाब Raj Kundra ने शिल्पा के लिए लंदन ही छोड़ दिया। उन्होंने शिल्पा को पहले जुहू में अमिताभ बच्चन के घर के सामने एक फ्लैट खरीद कर दिया और फिर 2009 में दोनों ने शादी कर ली। शादी से पहले हुई एंगेजमेंट भी काफी चर्चित रही, क्योंकि उस समय शिल्पा Raj Kundra द्वारा पहनाई गई 3 करोड़ की अंगूठी को फ्लॉन्ट करने से नहीं रुक पाती थी। Raj Kundra पहले से शादीशुदा थे और उनकी पहली पत्नी कविता ने शिल्पा पर उनका घर तोड़ने का इल्जाम भी लगाया था, लेकिन कविता की इस बात में सच्चाई जरा कम ही नजर आती थी, क्योंकि अगर हम सभी साल और तारीखों पर गौर करें तो Raj Kundra का कविता से डिवोर्स 2006 में हुआ था और अगर शिल्पा और कुंद्रा की बातों पर जाएं तो Raj Kundra Shilpa Shetty से पहली बार 2007 में बिग ब्रदर जीतने के बाद ही मिले थे। Raj Kundra और कविता दोनों ने मीडिया के सामने एक दूसरे पर एलिगेशंस भी लगाए। कविता ने शिल्पा को जिम्मेदार बताया तो Raj Kundra ने कविता के बारे में बताया कि उनका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर Raj Kundra की ही बहन के पति के साथ चल रहा था। इनके इस विवाद के बारे में मीडिया के पास कोई भी सबूत नहीं है। कौन सच्चा था और कौन झूठा, ये हमारे लिए कहना फिजूल होगा। तलाक के वक्त Raj Kundra की अपनी पहली पत्नी से एक 2 महीने की बेटी भी थी।
शादी के बाद Shilpa Shetty ने अपने योगा फ्रीक होने की वजह से भी खूब नाम कमाया और 2015 में अपनी योगा सीडी भी लॉन्च की। यूट्यूब पर वे दर्शकों को कुकिंग करते हुए भी दिखाई दी और साथ ही शिल्पा ने अलग-अलग बिजनेस में भी अपना हाथ डाला, जैसे ब्यूटी एंड स्पा बिजनेस। इसके सिवा उन्होंने एक लग्जूरियस रेस्टोरेंट भी खोला। शिल्पा का फिल्मों का करियर तो पूरी तरह से खत्म था, लेकिन अपनी पर्सनैलिटी पर लगातार काम करने वाली शिल्पा टीवी पर होने वाले रियलिटी शोज को जज करती नहीं और हमेशा इन्हीं कारणों की वजह से वो कभी भी लोगों की नजरों से गायब नहीं हुई। शिल्पा ने शादी के चौथे साल में यानी 2012 में बेटे वियान को जन्म दिया और 2020 में वे फिर से मां बनी एक बेटी की, लेकिन इनकी बेटी के जन्म के लिए इन्होंने सरोगेसी का सहारा लिया। 2020 में शिल्पा 45 साल की थी। जाहिर था कि बेटी का जन्म इसी कारण से किराए की कोख द्वारा करवाया गया होगा। चलिए अब बात करते हैं Raj Kundra के बिजनेस के बारे में। Raj Kundra के पिता बालकृष्ण कुंद्रा अपनी बीवी और तीन बच्चों को लेकर लुधियाना से लंदन पहुंचे थे। उस समय गुजारा करने के लिए उन्होंने रुई की फैक्ट्री तो उनकी बीवी ने चश्मा बनाने वाली दुकान में काम किया। कुछ पैसा जोड़कर वहां उन्होंने एक किराने की दुकान भी खोली और उसके बाद बहुत से छोटे-छोटे बिजनेस में हाथ डालकर उन्होंने खुद को लंदन में एक मिडिल क्लास बिजनेसमैन बना लिया। Raj Kundra ने हमेशा अपने पिता को बिजनेस करते देखा और वहीं से उनकी शुरुआत हुई बिजनेसमैन के तौर पर। अपने पिता के दिए हुए कुछ पैसों से उन्होंने अपना पहला बिजनेस शुरू किया था। दरअसल उन्हें एक बार नेपाल जाना पड़ा। वहां उन्हें पश्मीना शॉल दिखाई दिए और वहीं से कम दामों पर बेहतरीन पश्मीना शॉल्स खरीद कर Raj Kundra ने लंदन में उन्हें अच्छे दामों से बेचा। इसके बाद उन्होंने दुबई में हीरो के बिजनेस में कुछ पैसा लगाया। जब Raj Kundra Shilpa Shetty की वजह से लोगों की नजरों में आए, तब उन्हें एक बड़े बिजनेसमैन के तौर पर ही जाना गया। अब वो बिजनेस क्या कर रहे होंगे, धीरे-धीरे समय के साथ-साथ इसका खुलासा होता गया।
हमें भी आइडिया बताओ यार कि बिना कुछ किए पैसा कैसे कमाते हो आप? आप इन्हीं चीज।
गलतफहमी है। ही रियली वो इतने हार्ड वर्किंग है, मैं बता नहीं सकती। He is such a hard working man.
Raj Kundra और Shilpa Shetty की पहली कंट्रोवर्सी हुई जब 2009 में आईपीएल यानी इंडियन प्रीमियर लीग में वे राजस्थान रॉयल्स के ऑनर बने, लेकिन वहां एक कंट्रोवर्सी के तहत Raj Kundra को क्रिकेट से हमेशा के लिए बैन कर दिया गया, क्योंकि 2013 में Raj Kundra से मैच में स्पॉट फिक्सिंग और बैटिंग के लिए दिल्ली पुलिस द्वारा 12 घंटे की पूछताछ की गई और Raj Kundra बीसीसीआई द्वारा इन दोनों एलिगेशंस के लिए गिल्टी पाए गए। Shilpa Shetty उस समय ट्विटर पर बेहद एक्टिव रहीं और जो भी मीडिया हाउसेस इस बारे में खबरें चला रहे थे, उन पर मानहानि का दावा करने की धमकियां देती रहीं। यहाँ तक कि 12 घंटे की पूछताछ के बाद जब Raj Kundra ने अपना पहला ट्वीट किया तो वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग था। उन्होंने लिखा था कि जो मीडिया वाले घंटों बाहर खड़े होकर मेरी एक बाइट का इंतज़ार कर रहे थे, उन्हें मैं बता दूं कि मैं वहां सिर्फ दिल्ली पुलिस को इस सिलसिले में मदद करने गया था। उनका ये ट्वीट काफ़ी हास्यपद था और अंत में Raj Kundra दोषी भी पाए गए। इस पहली कंट्रोवर्सी में Shilpa Shetty की प्रतिक्रिया काफ़ी उग्र थी, लेकिन समय के साथ-साथ और अनुभवों के साथ-साथ हर इंसान परिस्थितियों को कैसे संभालना है ये ज़्यादा बेहतर तरीके से सीख जाता है। और वहीं शिल्पा का अनुभव दर्शकों को देखने को मिला इस जोड़ी की दूसरी कंट्रोवर्सी में, जो कि एक बेहद बड़ी कंट्रोवर्सी रही और बेहद शर्मनाक भी। फरवरी 2021 में आपत्तिजनक फिल्में बनाने के खिलाफ पुलिस के पास एक शिकायत दर्ज की गई थी। इसी जांच के सिलसिले में मड आइलैंड के एक बंगले से जहां इस मकसद से शूटिंग की जा रही थी, वहां मुंबई पुलिस ने छापा मारा। उस समय वहां शूटिंग में शामिल टेक्निकल स्टाफ और उस फिल्म में काम कर रही अभिनेत्री गहना वशिष्ठ से पुलिस द्वारा पूछताछ की गई थी और उन सभी को गिरफ्तार भी किया गया। पुलिस के कड़े रवैये के साथ उस दिन बहुत से राज उजागर हो गए थे, जो कि पुलिस के लिए भी काफी बड़ा आश्चर्य था। लेकिन तब पुलिस के पास उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं थे। 19 जुलाई 2021 में Raj Kundra को पूछताछ के लिए बुलाया गया और फिर वहीं से उन्हें अरेस्ट भी कर लिया गया, क्योंकि पुलिस इस बार पूरे सबूतों के साथ तैयार थी। दरअसल वहां पर हर बड़े छोटे शहर से अभिनय के क्षेत्र में अपनी किस्मत आजमाने के लिए आई हुई लड़कियों के लिए शिकंजा तैयार किया जाता था। उन लड़कियों को अलग-अलग ओटीटी पर रिलीज होने वाली वेब सीरीज का झांसा दिया जाता था। इसके लिए मड आइलैंड पर एक बंगला लगभग तय रहता था। उन्हें साइन करते समय बाकायदा जो स्क्रिप्ट, जो रोल बताया जाता था, वहां जाकर वैसा कुछ नहीं होता था। जिस तरह का सीन उन्हें देने को उस समय कहा जाता, अगर वे उस सीन को करने से इनकार कर देती, तब उन्हें बताया जाता कि अब तक यहाँ पर जो भी खर्चा हुआ है उसका सारा पेमेंट उन्हें ही करना होगा। मुंबई आकर आर्थिक तंगी से जूझती हुई ये लड़कियां अक्सर इनके जाल में फंस जाया करती। इसके साथ उन्हें ये आश्वासन भी दे दिया जाता कि ये कंटेंट भारत में रिलीज नहीं होगा। खैर, गहना वशिष्ठ जैसी कुछ लड़कियां वहां जरूर रही होंगी जो अपनी मर्जी से इस जरिए से पैसे कमाने में कोई आपत्ति नहीं करती होंगी। इस बात का भी खुलासा किया गया कि एक टीम हमेशा ऐसी लड़कियों की तलाश में जुटी रहती थी।
गंदा है पर बंदा है ये।
ये फिल्में कुछ ऐप्स के द्वारा दर्शकों तक पहुंचाई जाती थी। जब दर्शक इन ऐप्स को डाउनलोड कर लेते तो कंटेंट देखने के लिए उन्हें सब्सक्रिप्शन लेना होता था और यही सब्सक्रिप्शन का पैसा Raj Kundra की कमाई का साधन था। सौरभ कुशवाहा नाम का एक व्यक्ति जो कि Raj Kundra के पास एक ओटीटी प्लेटफॉर्म के प्रपोजल को लेकर गया था, उसकी मदद से Raj Kundra ने अपना ऐप हॉटशॉट बनवाया, लेकिन इसका मालिक दिखाया गया Raj Kundra के बहन के पति प्रदीप बख्शी को, जो कि लंदन में रहते हैं। क्योंकि भारत में इस तरीके का काम बैन है, इसीलिए Raj Kundra काफी चतुराई से खेल रहे थे। जाहिर था Raj Kundra को कमाई कैसे करनी थी इसका पूरा प्लान उनके पास तैयार था। इसके बाद Raj Kundra बॉली फेम के एक दूसरे ऐप को भी बनवाने की तैयारी में थे, जिसमें उन्होंने तकरीबन 2021 से 2022 तक 36 करोड़ रुपए कमाने का टारगेट रखा था और 2025 तक उनका टारगेट 146 करोड़ रुपए का था। उस समय शिल्पा का रिएक्शन लेना सभी चैनल्स के लिए एक बड़ा टारगेट बन गया था और यहाँ शिल्पा की तरफ से कोई खास प्रतिक्रिया आ ही नहीं रही थी। शिल्पा के मुताबिक राज एरोटिक फिल्मों का निर्माण करते थे, ना कि उस तरह की फिल्मों का। यहाँ मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि एरोटिक फिल्म भी ठीक वैसी ही होती हैं, पर उसका लेवल थोड़ा कम कर दिया जाता है। आए दिन मीडिया में खबर आती कि Shilpa Shetty Raj Kundra को तलाक दे रही हैं। कभी सुनने को मिलता कि शिल्पा अपने पति से बेहद नाराज हैं, लेकिन सामने आकर शिल्पा ने इस सिचुएशन पर कुछ भी प्रतिक्रिया नहीं दी। हाँ, एक रियलिटी शो के दौरान उन दिनों बाकी के दो जजेस की सहानुभूति लेते हुए शिल्पा को दिखाया गया और साथ ही उन्हें बेहद ब्रेव बताया गया। खैर, दो महीने के बाद Raj Kundra जेल से निकले और उसके बाद तलाक वाली सभी अफवाहों पर ताला लग गया। Raj Kundra कुछ समय के बाद शिल्पा और अपने बच्चे के साथ दिखाई देने लगे, पर अब वो एक मास्क मैन बन चुके थे। आज तक हमारे लिए ये समझना मुश्किल है कि Raj Kundra अपनी हरकतों पर शर्मिंदा होकर मुंह छिपाने के लिए मास्क पहनते थे या फिर मीडिया को और जनता को ही मास्क के पीछे से अपनी नाराजगी दिखा रहे थे कि जाओ, मैं अब तुमसे बात नहीं करता। खैर, उन्हें अब मास्क मैन के नाम से पुकारा जाने लगा और वहीं शिल्पा भी हंसते खिलखिलाते अपने पति के साथ इसी मास्क में कभी गणपति विसर्जन तो कभी घूमते फिरते दिखाई देती। अब यहाँ दर्शक अपने आप ही थोड़ा अंदाजा लगाएं कि पैसे में कितनी बड़ी ताकत होती है। जिस तरीके का लाइफस्टाइल Shilpa Shetty जी रही थी, क्या उसे छोड़ना आसान था? लेकिन बड़ा ही मुश्किल लगता है इस बात पर विश्वास करना कि Raj Kundra क्या करते हैं, ये शिल्पा को बिल्कुल नहीं पता था और वो एकदम मासूम थी। उल्टा यहाँ तो Raj Kundra को भी मासूम बताने के लिए 3 नवंबर 2011 को एक फिल्म रिलीज हुई जिसका नाम था UT 69। इसका मतलब था अंडर ट्रायल 69। 69 वो नंबर था जो Raj Kundra को भारत की सबसे crowded jail Arthur road jail में दिया गया था। अभी हाल ही में जो तीसरी कंट्रोवर्सी Raj Kundra और Shilpa Shetty के साथ चल रही है वो है बिटकॉइन स्कैम, जिसके लिए ईडी ने यानी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने Raj Kundra की लगभग अट्ठानवे करोड़ की संपत्ति जब्त की है। 2017 से चल रहे बिटकॉइन स्कीम में दरअसल कुछ भारद्वाज भाइयों के साथ Raj Kundra भी शामिल पाए गए। बिटकॉइन पॉन्जी स्कीम में ये लोग निवेशकों से या फिर यूं कहें जनता से उनके पैसे लेते और उसके बदले में हर महीने उन्हें 10% प्रॉफिट रिटर्न करने का प्रॉमिस किया जाता। बहुत बड़े लेवल में चल रहे इस स्कैम में Shilpa Shetty के पति Raj Kundra के पास दो सौ पचासी बिटकॉइन होने की बात सामने आई है, जिसकी वैल्यू लगभग 150 करोड़ रुपए से भी ज्यादा है। देखा जाए तो ये पैसा जनता का ही है। हालांकि अभी ईडी इस विषय में जांच कर रही है और Raj Kundra इसमें कितने दोषी हैं ये हम नहीं बता सकते, लेकिन इससे भी पूरी तरह नहीं नकारा जा सकता कि ईडी ने यूं ही हंसते खेलते मासूम Raj Kundra पर हाथ डाला होगा। हाँ, एक बात का आश्वासन तो हम भी दे सकते हैं कि इस घटना के बाद दर्शकों को फिर से Raj Kundra की एक और मूवी देखने को मिल सकती है, ताकि उस फिल्म के जरिए हम इस बात को जान सकें कि Raj Kundra बिटकॉइन घोटाले में भी मासूम हैं। यहाँ शिल्पा की तारीफ करते हुए हम बस यही कहना चाहेंगे कि जिस तरह उनके पति के बड़े बिजनेसमैन बनने की पूरी कहानियाँ लोगों के सामने आ रही हैं, उस पर Shilpa Shetty की प्रतिक्रिया इतनी शांत है कि ये कहना गलत ना होगा कि ये योगा का ही कमाल है। खैर, आप Shilpa Shetty के बारे में क्या सोचते हैं? Raj Kundra आपको कितने मासूम नजर आते हैं? क्या Shilpa Shetty अपने पति के करतूतों के बारे में वाकई अनजान हैं? साथ ही शिल्पा की कौन सी फिल्म आपको पसंद है, ये सब आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स के द्वारा शेयर कर सकते हैं। आप सुन रहे थे अपनी होस्ट और दोस्त ज्योति को। आज के लिए अब आपसे इजाजत लेना चाहूंगी और फिर मिलेंगे एक दूसरे सितारे के जीवन की कहानी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार।